हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ महिमा। भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
उस लकड़ी के टुकड़े करिए। ये मेरे पास गोबर की लकड़ी है तो उसके टुकड़े हम वेदी के नीचे तल पर रख देंगे, इस प्रकार से तोड़ करके। आपके पास लकड़ी की समिधा है, जो भी समिधा है उसका प्रयोग आप करिए। इस प्रकार से वेदी के नीचे तल वाले भाग में इस प्रकार से आप थोड़ी सी समिधाओं को लगा दें। बारीक समिधा, छोटी छोटी समिधा नीचे तल में ऐसे, ये तुरंत टूट भी जाती है। गोबर की लकड़ी होती है तो वो आसानी से हो जाते हैं, दूसरी लकड़ी है तो उसमें थोड़ा सा किसी साधन का सहयोग लेना पड़ता है। तो ऐसे ये ये हमने, आप देख पा रहे हैं, बारीक बारीक करके वेदी के मध्य में हमने रख दिया। ये इस प्रकार से करते हैं तो हमें अन्य चीजों का सहयोग कम से कम लेना पड़ता है और बहुत अच्छे से आप अग्न्याधान से लेकर के यज्ञ कर पाएंगे। तो यह हमने छोटी-छोटी समिधाएं नीचे डाल दी। अब वेदी का आकार के हिसाब से हम समिधा को लेकर के और उस हिसाब से उसको, अब वेदी के हिसाब से समिधाओं को हम काटेंगे और उसको वेदी के मध्य में इस प्रकार ये आप देख पा रहे हैं, चारों ओर से हवा लगे इस प्रकार से ऐसे खड़ी, नीचे से हमने छोटी-छोटी समिधा लगा दी तो उससे हवा मिलती रहेगी और जलने में जल्दी से जल जाएगी। और दूसरी ऐसी समिधा काट करके और इस प्रकार से आप उसको अच्छे से सजा दें। वेदी के हिसाब से समिधाओं को काट करके ऐसे रख दे, दो समिधा ये खड़ी रख दी। अब इसके बाद इसके बीच में थोड़ी सी मात्रा में आप रुई लीजिए, रुई लेकर के और उसको पूरा ऐसे फैला दीजिए रुई को, और उसको वेदी के मध्य में जो हमने छोटी छोटी समिधाएं काट करके तोड़ करके रखी हैं उसके ऊपर ऐसे लगा दीजिए इस रुई को ऐसे बीच में।
जो छोटी छोटी समिधा आप देख पा रहे हैं छोटी छोटी समिधा हमने पहले रखी, उसके ऊपर दो खड़ी समिधाएँ रखी हैं, उसके ऊपर ये बाती रुई रख दी। अब ये जो रुई रखी है उसके ऊपर थोड़ा सा गाय का घी लीजिए और गाय का घी लेकर के उसको इस प्रकार से गीला कर दीजिए। जो हमने रुई रखी और रुई को गीला कर दीजिए और उसके साथ साथ जो हमने छोटी छोटी नीचे समिधाएँ रखी हैं वह भी गीली हो जाए हल्की हल्की, इस प्रकार से कर दीजिए ऐसे। और रुई भी गीली हो, और ये जो लंबी हमने समिधाएँ रखी हैं उन समिधाओं के ऊपर भी हल्का हल्का ऐसे घी डाल करके उसको भी आप थोड़ा सा गाय के घी से गीला करें, क्योंकि पहली पहली बार बहुत सारे भाई बहन कर रहे होंगे, बहुत भाई बहन हर रोज करते, तो आपको आज जो हम यज्ञ करेंगे उसमें अग्न्याधान से लेकर के उसमें कोई तकलीफ नहीं होगी, आराम से आप कर पाएंगे। इस प्रकार से आप समिधाओं को गीला भी कर दें और नीचे समिधा का जो टुकड़े डाले उसको भी वो कर दें गीला, और उसके बाद जो बीच में हमने बाती रखी है उसको भी, और एक समिधा आप इस प्रकार से काट करके देखिए, ये मैं आपके सामने लगा रहा हूँ। इन समिधाओं को वेदी के हिसाब से इस प्रकार से आप काटते जाइए और ऐसे लगाते जाइए। देखिए, दो पहले दो खड़ी रखी थी, उसके बाद दो आड़ी रखी है और उसके बाद दो हम फिर से ऐसे आड़ी रखेंगे, वेदी के हिसाब से काटेंगे। ये पूरी यज्ञ वेदी के अंदर समिधा चयन की ये विधि होती है। देखिए, दो आड़ी दो खड़ी आप देख पा रहे हैं। अब हमें तीन समिधा इसमें से हम ले लेंगे और तीन समिधा हमने पहले ही लगा दी है, दो खड़ी और एक आड़ी, तीन हमने पहले लगाई और तीन समिधा हमने हाथ में ले ली। अब ये जो तीन समिधा हमारे पास है उसको सामग्री की प्लेट में कहीं रख करके इसको हम गाय के घी से सिंचित कर लेंगे। इस प्रकार से गाय के घी से पहले से ही ऐसे गाय का घी लगा दीजिए सभी लोग उन समिधाओं के अंदर। ये जो हम समिधा धान करेंगे, अग्न्याधान के बाद जब हम समिधा दान करेंगे तब इन समिधाओं की हम आहुतियां प्रदान करेंगे। तो इस प्रकार पहले से ही गाय के घी से सिंचित करके आप प्लेट के अंदर इस प्रकार से रख दीजिए ऐसे। ये यज्ञ की पूर्व तैयारी, हमें यज्ञ करने के लिए जो आवश्यक है वो सारी बातें आपको पहले से ही ऐसे। ये दूसरी समिधा और तीसरी समिधा, चार मंत्रों का हम उच्चारण करते हैं। चार मंत्रों के माध्यम से हम तीन समिधाएं देते हैं। ये तीन समिधा भूलोक, द्युलोक और अंतरिक्ष लोक, तीन लोकों का प्रतीक है। ये तीन लोकों में संतुलन कायम करे, तीन लोकों में सात्विकता का संचार करे, तीन लोकों में यज्ञीय ऊर्जा का संचार हो, इसके लिए ये तीन समिधाएँ और एक समिधा जो हमने बीच में भी रखी है तो उसको भी हल्का सा हम गीला करके इस प्रकार से गीला करके ही समिधा रखेंगे, तो जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी, आसानी से वह समिधा जल जाएगी। और इसी प्रकार जैसे ये बीच में हमने यहाँ पे रखी, एक समिधा हम छोटी लेंगे, उसको भी हम अच्छी प्रकार से गीला करेंगे। ये जब हम अग्न्याधान करेंगे, अग्न्याधान करने के बाद जब हम अग्नि को विशेष रूप से प्रदीप्त करने के लिए मंत्रों का उच्चारण करते हैं, उस दौरान इसको विशेष रूप से हम आहुति के रूप में या बीच में रखने के रूप में, इसको हम बीचों बीच जो हमने ये बीच में जो रुई रखी है उसके ऊपर दो या तीन टिकिया कपूर की लीजिए, एक दो या तीन टिकिया, ये आप मेरे पास देख रहे हैं, उसको दबाते हैं ऐसे तो पाउडर बन जाता है, ये पाउडर बन गया। उस पाउडर को ये जो हमने बाती रखी है उन बाती के ऊपर और समिधाओं के ऊपर इस प्रकार थोड़ा सा डाल दीजिए। जो छोटी छोटी समिधाएँ रखी, बाती रखी, जिसको हमने घी से गीला कर दिया, उसके ऊपर और इस समिधा को भी ऐसे आप हल्का सा कपूर से युक्त कर सकते हैं और ऐसे कर दिया। और इस समिधा को हम अलग से रख लेंगे और जब हम मंत्रोच्चारण पूर्वक समिधा दान करेंगे उसके पश्चात तुरंत बीच में हम उसके ऊपर खड़ा रख देंगे, जिससे वो तुरंत ये समिधा आग पकड़ लेगी और धीरे-धीरे सभी समिधाएँ आग तुरंत पकड़ने लग जाएगी। तो इसके लिए ये अलग से समिधा हमने रख दी। अब आइए सीधा बैठते हुए परमपिता परमात्मा का निज नाम पावन ओंकार का उद्घोष करते हुए मंगलाचरण करते हुए हम यज्ञ हवन अग्निहोत्र हम प्रारंभ करेंगे। सीधे बैठ करके दोनों हाथों को ब्रह्मांजलि या ध्यान मुद्रा में रखते हुए सभी लोग सीधा बैठते हुए सबसे पहले हम यज्ञ का प्रारंभ करते हैं। ये हमारी यज्ञ की तैयारी पहले इस प्रकार से कर ली। उसके बाद सीधा बैठते हुए ब्रह्मांजलि में हाथों को रखते हुए लंबा गहरा श्वास भरते हुए उस परमपिता परमात्मा को याद करते हुए जिन्होंने हम सबको यहाँ भेजा, हम सबके लिए अन्न, जल, फल, फूल, औषधि, वनस्पतियों से लेकर के समस्त प्रकार का ज्ञान विज्ञान प्रदान किया। और इस सारे ऐश्वर्य का कैसे प्रयोग करना है उसके लिए हमें वेद रूपी अनमोल ज्ञान प्रदान किया। उस प्रभु को याद करते हुए, उनके प्रति कृतज्ञता प्रकट करते हुए, लंबा गहरा श्वास भरते हुए, तस्य वाचक प्रणव तज्जपस तदर्थ भावनम, उस परमपिता परमात्मा का निज नाम पावन ओंकार है और उसका अर्थ भावना पूर्वक जाप करते हुए यज्ञ का हम प्रारंभ करते हैं, मंगलाचरण करते हैं, लंबा गहरा श्वास भरते हुए। ओ इस प्रकार तीन बार पावन ओंकार का उद्घोष करते हुए मंगलाचरण करते हैं। मंगलाचरण के बाद अब हम आचमन और अंग स्पर्श की क्रियाएँ करेंगे। अपने दाएँ हाथ की अंजलि में जो हमारे पास छोटी सी कटोरी है उसके अंदर जल रखा है, उसमें से दाएँ हाथ की अंजलि में इस प्रकार से जल ले लेंगे और फिर मंत्रोच्चारण के बाद नाली नुमा हथेली को बनाते हुए ओष्ठ के साथ लगाते हुए इस जल का पान करते हैं तीन मंत्रों से तीन बार। बाद में इस हाथ को सिर के ऊपर नहीं ले जाते हैं, खाली आचमन करके हाथ को हम वापस ले आते हैं। तो आइए सभी लोग तीन बार आचमन करेंगे। दाएँ हाथ की अंजलि में राइट हैंड में जल लेकर के ओम अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा, इस जल का पान करेंगे। फिर दूसरी बार जल लेंगे और मंत्रोच्चारण के बाद दूसरी बार आचमन करेंगे। ओम अमृता पिधानमसि स्वाहा। बिना आवाज करते हुए, बिना चुस्की लेते हुए इस जल का पान करते हैं। तीसरी बार जल लेंगे और मंत्रोच्चारण के पश्चात आचमन करेंगे। ओम सत्यम यशः श्रीर्मय श्रीः श्रयताम स्वाहा। इस प्रकार तीन बार आचमन करने के पश्चात इस हाथ को धो लेंगे, हस्त प्रक्षालन कर लेंगे। जो छोटी सी प्लेट हमारे पास रखी हुई है, इस प्लेट के अंदर अवशिष्ट जल को डाल देते हैं और ऐसे हाथ को थोड़ा सा अच्छे से धो लेते हैं। अब बाएँ हाथ की अंजलि में जल लेंगे। पहले दाएँ हाथ की अंजलि में लिए थे, अब लेफ्ट हैंड बाएँ हाथ की अंजलि में जल लेकर के और दाएँ हाथ की मध्यमा और अनामिका दो उंगलियों को जल में स्पर्श करते हुए एक एक अंग का स्पर्श करते हुए उस अंग की पवित्रता के लिए, शुद्धिकरण के लिए प्रभु से कामना करते हुए, प्रार्थना करते हुए और प्रभु से इन इंद्रियों की शक्ति की कामना करते हुए कि हे प्रभु, जब तक हम जिए तब तक आँखों में देखने की शक्ति, कानों में सुनने की शक्ति, जीवा में चखने की शक्ति आदि सारी इंद्रियों की शक्तियाँ बरकरार रहें, जब तक हम जिए तब तक हमारा साथ दे। इस प्रकार प्रभु से प्रार्थना करते हुए अंग स्पर्श करेंगे। ओम वाङ्म आस्यस्तु। ओम नसोर्मे प्राणोऽस्तु। ॐ अक्ष्णोर्मे चक्षुरस्तु। ॐ कर्णयोर्मे श्रोत्रमस्तु। ॐ बाह्वोर्मे बलमस्तु। ॐ ऊर्वोर्म ओजोऽस्तु। ॐ अरिष्टानि मेङ्गानि तनुस्तन्वा मे सह सन्तु। शरीर के सभी अंगों पर, अवयवों पर जल का छिड़काव कर देते हैं। इस प्रकार यह आचमन और अंग स्पर्श की शुद्धिकरण की, पवित्रीकरण की यह प्रक्रिया संपन्न हुई। अब इस आचमन पात्र को आप साइड में रख सकते हैं। अब हम सीधा बैठते हुए, हाथ जोड़ते हुए, अर्थ भावना पूर्वक ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का श्रद्धा भाव के साथ अर्थ भावना पूर्वक उच्चारण करेंगे। सभी लोग अपने अपने घर में सीधे बैठते हुए परमपिता परमात्मा को याद करते हुए ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का श्रद्धा भाव के साथ मेरे साथ उच्चारण करेंगे। अथ ईश्वर स्तुति प्रार्थनोपासना। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुवा यद्भद्रं तन्न आसुवा। ॐ हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत्। सदाधार पृथिवीं द्यामुते मां कस्मै देवाय हविषा विधेम।
ॐ य आत्मदा बलदायस्य विश्व उपासते प्रसिसंयस्य देवाः। यस्य छायामृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ यः प्राणतो निमिषतो महित्वैक इद्राजा जगतो बभूव। य ईशे अस्य द्विपदश्चतुष्पदः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ ये नद्योरुग्रा पृथिवी च दृढा येन स्वस्तभितं येन नाकः। यो अन्तरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ प्रजा आपतेन त्वदेतान्यन्यो विश्वा आजातानि परिता बभूव। यत्का आमास्ते जुहुमस्तन्नो अस्तु वयं स्यामपतयोरयीणाम्। ॐ स नो बन्धुर्जनिता स विधाता धामानि वेद भुवनानि विश्वा। यत्र देवा अमृतमानशानास्तृतीये धामन्नध्येरयन्त। ॐ अग्ने नय सुपथा राये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान्। युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठान्ते नम उक्तिं विधेम। इतेश्वरस्तु ते प्रार्थनोपासना। इस प्रकार पूरे श्रद्धा भाव के साथ अर्थ भावना पूर्वक ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का उच्चारण हमने किया। अब हम तीन महाव्याहृतियों का उच्चारण करते हुए दीप प्रज्वलन करेंगे और जो यजमान हैं, जो घी की आहुति देते हैं, वो पूर्वाभिमुख होकर के पश्चिम दिशा में बैठेंगे और अन्य लोग वेदी के अन्य दिशाओं में बैठते हैं और जो पूर्वाभिमुख होकर के जो बैठे हैं वह दीप प्रज्वलन करते हैं और अन्य दिशाओं में जो बैठे हैं वो सभी लोग हाथ जोड़ते हुए अग्नि देवता का आह्वान करते हुए हम दीप प्रज्वलन करेंगे।
ॐ भूर्भुवः स्वः। दीप प्रज्वलन करने के पश्चात अब हम शुरू के अग्रभाग में हम कपूर की एक या दो टिकिया इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं, इस प्रकार से अग्रभाग में रख देते हैं और इसको दीपक के माध्यम से प्रदीप्त कर मंत्रोच्चारण के बाद हम वेदी के मध्य में स्थापित करेंगे। ॐ भूर्भुवः स्वर्द्योरिव भूम्ना पृथिवेव वरिम्णा तस्या आस्ते पृथिवी देव यजनी पृष्ठे अग्निमन्नादमन्नाद्यायाददे। वेदी के मध्य में जो हमने कपूर रखा था, रुई रखी थी गीली करके, उसके ऊपर रख दीजिए। ये अग्न्याधान हो गया। और दीपक को ईशान कोण पर इस प्रकार से रख दीजिए। अब हम इस अग्नि को और विशेष रूप से प्रदीप्त करने के लिए जो हमने एक अलग से विशेष रूप से गीली करके समिधा कपूर डाल करके रखी थी, उसको और छोटी-छोटी समिधा लगानी पड़े, वो हवा देनी पड़े तो वो घी की आहुति देनी, जो करना पड़े इस अग्नि को विशेष रूप से प्रदीप्त करने के लिए, वो क्रियाएं अगले मंत्र के उच्चारण के दौरान की जाती है। तो आइए, ओम उद्बुध्यस्वाग्ने प्रतिजागृहे त्वमेष्टा पूर्ते सगं सृजेथामयञ्च अस्मिन् सदस्थे अद्युत्तरस्मिन् विश्वे देवा यजमानश्च सीदत। अब हमने जो तीन समिधाएं रखी हुई हैं, गाय के घी से पहले से ही सिंचित करके रखी है, उसको दोनों हाथों के सामान्य रूप से यह आठ अंगुल की एक समिधा होती है, ऐसी तीन समिधाओं को हम ले लेते हैं और दोनों हाथों से इस प्रकार से प्रणाम मुद्रा में पकड़ते हुए प्रभु से प्रार्थना पूर्वक मंत्रोच्चारण करते हुए हम चार मंत्रों के माध्यम से तीन समिधाओं का आधान करेंगे। ॐ अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेद्यस्व वर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम।
अब दूसरी समिधा हम लेंगे, उसको दोनों हाथों से इसे प्रणाम मुद्रा में पकड़ करके। ॐ समिधाग्निं दुवस्यत घृतैर्बोधयतातिथिम् आस्मिन् हव्या जुहोतन सोऽसविद्धाय शोचिषे घृतं तीव्रं जुहोतन अग्नये जातवेदसे स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। सुगंध युक्त पदार्थों को आग में जलाने से अनेक प्रकार के रोग दूर हो जाते हैं। स्कॉटलैंड, आयरलैंड, दक्षिण अमेरिका में महामारी जैसे भयंकर रोग को दूर करने के लिए यह प्रथा प्रचलित रह चुकी है। यज्ञ भारतीय संस्कृति की मुकुटमणि है, प्रतीक है, मूल है। मानव जीवन के हर पहलू के साथ यज्ञ जुड़ा हुआ है, चाहे वह संस्कार, चाहे पूजा पाठ या फिर पर्व से लेकर हर शुभ अशुभ अवसरों में भी यज्ञ करने की सार्वभौमिक, वैज्ञानिक एवं पंथ निरपेक्ष पावनी परंपरा रही है।
आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा।